प्यारे बच्चों, जय यीशु। अब हम इस पांचवें पाठ के दूसरे भाग को पढ़ेंगे, जहाँ पर हम ख्रिस्तीय जीवन के मनोभाव के बारे में, हम ख्रिस्तीय व्यक्तित्व के विलक्षणों के बारे में पढ़ रहे हैं, है ना। और उसमें हमने पहले भाग में ख्रिस्तीय जो दृष्टिकोण है उसको देखा और अभी हम ख्रिस्तीय मनोभाव को पढ़ने वाले हैं। तो आइए क्लास को शुरू करने के पहले हम छोटी सी प्रार्थना करेंगे। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा, त्रिएक प्रभु ईश्वर, हम आपकी स्तुति आराधना करते हैं, आपको धन्यवाद देते हैं हम पर बरसाए हर एक कृपादान के लिए। हे प्रभु, धर्म शिक्षा ग्रहण करते समय हम हमारा हृदय आपके चरणों में समर्पित करते हैं। हमारा हृदय खोलकर हमें आपका पवित्र आत्मा डाल दिए, जिससे हम आपके मनोभावों को हमारे जीवन में ग्रहण कर उसके तरह इस मनोभावों को हमारे व्यक्तित्व का एक भाग बनाएं। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। जय यीशु। तो बच्चों, आपको याद है कि हम क्या पढ़ रहे हैं? जैसा कि मैंने बताया, हम ख्रिस्तीय व्यक्तित्व के विलक्षणों मतलब स्पेशलिटीज या qualities of Christian personality, okay. So उसमें हमने तीन जो तत्व है, जो ख्रिस्तीय दृष्टिकोण, ख्रिस्तीय मनोभाव और ख्रिस्तीय जीवन शैली, उसको एक एक करके देखते आ रहे हैं। तो पहले तत्व में हमने पांच पॉइंट्स देखे थे, ठीक है। ईश्वरीय दर्शन, फिर मा, मानव दर्शन, ओके, और फिर ख्रिस्तीय दर्शन, आत्मदर्शन, मानव दर्शन और जो कुटुंब है उसका लोक दर्शन, फिर स्वर्ग दर्शन। तो यह एक दृष्टिकोण, ख्रिस्तीय दृष्टिकोण कैसे हमारे जीवन में होना चाहिए उसके बारे में पढ़ा। तब आइए अब हम पढ़ते हैं मनोभाव के बारे में। मनोभाव, ख्रिस्तीय मनोभाव मतलब क्या है? बुद्धि के स्तर पर आकार लेने वाले जीवन दर्शन जीने के लिए जो उपयुक्त मनोभाव है उसमें हमको चेंज करना चाहिए। जीवन दर्शन ज्योति एक व्यक्ति के मन में आकार लेने वाली अभिज्ञाएं मनोभाव कहलाती है। हमारे जो जीवन दर्शन है, जीवन का दृष्टिकोण है, उसके प्रति हमारे मन में जो जो धारणाएं बनती है उसको हम अभिज्ञा, जो वो अभिज्ञाओं को हम मनोभाव बोलते हैं। तो ईश्वर, मनुष्य और दुनिया के प्रति एक व्यक्ति को इसमें से मुख्य रूप से अलग-अलग मनोभाव है। तो एक ख्रिस्तीय को ईश्वरीय ख्रिस्तीय दर्शन मिलने के लिए ख्रिस्त के शिष्यों के मनोभावों को निर्धारित करना चाहिए और फिर उससे हमारे पिता ख्रिस्त ईश्वर हमारे पिता है, मनुष्य हमारे भाई है, दुनिया ईश्वर के हमको ईश्वर से मिला हुआ एक भेंट है हम मानवों के लिए और स्वर्ग राज हमारा लक्ष्य है। इन सब लक्ष्यों को, इन सब मनोभावों को हमारे मन में लाना है। तो इस मनोभावों की कुछ विशेषताएं हैं ना, तो इसमें हम देखेंगे एक के बाद एक। सबसे पहले मनोभाव हम देखेंगे ईश्वर पर भरोसा रखने का मनोभाव। हम सब ईश्वर की संतान हैं, है ना। ईश्वर हमारे पिता है, तो ईश्वर हमारा पिता होने के नाते हम ईश्वर की संतान हैं। तो हर एक बेटा अपने पप्पा पर पूरा विश्वास करता है, है ना। तो आपको ये स्टोरी ज़रूर पता होगी कि एक जहाज में एक जो सेलर था, कैप्टन था उस जहाज का, उसका बेटा भी उस जहाज में ट्रैवल कर रहा था जहाज से, और जहाज में अचानक जो एक एक्सीडेंट होता है और वो डूबने लगता है। तब वहाँ पर सब लोग चिल्लाने लगते हैं ना कि बचाने के लिए, सब लोग एक दूसरे को बचाने के लिए भागने लगते हैं। और फिर उस टाइम में जो सेलर है उसको बाकी लोग को बचाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो सब लोग जब यहाँ वहाँ भागते तो अपने बच्चों को सेफ रखने के लिए उसे बताता है कि बेटा मैं आने तक आप यहाँ से हटना नहीं, आप यहीं पर खड़े रहना, ठीक है। और वो बाकी इंतज़ाम करने के लिए सेलर चला जाता है। लेकिन जब ये भागदौड़ दौड़ हो रही थी उस समय बहुत से लोग इस छोटे बच्चे को बोलते, बच्चे आप वहाँ से आ जाओ, डूब जाओगे, हमको बचाना है, आप वहाँ से उठो आओ। लेकिन यह बच्चा किसी को नहीं सुनता था। लेकिन क्यों? कि उसके मन में विश्वास था कि वो उसके पिता जो है उसको ज़रूर बचाएगा और उसके पिता ने जो कहा है वो ऐसे सुनेगा। और फिर जब सब लोग उसको वहाँ से छलांग लगाने के लिए बोलते हैं, वो नहीं, रेडी नहीं था। लेकिन जब उसने उसके पप्पा को देखा, उसके सामने पप्पा हाथ फैलाकर खड़े, बेटा जंप करो मैं आपको बचाऊंगा, तब बेटा खुशी से जल्दी से पप्पा के हाथों में जंप लेता है। मतलब उसको विश्वास है कि उसका पिता उसको कैसे भी करके बचाएगा। तो हम सबको भी किसके हाथों में छलांग लगाना है? हमारे स्वर्गिक पिता के हाथों में। ईश्वर हमारे पिता है, इसका मतलब हम ईश्वर की संतान हैं और कोई भी अपने बच्चे को भुला नहीं देते। हम पढ़ते हैं नबी ईसायाह के ग्रंथ में, यदि माँ अपना दूध पीता बच्चा भी भूल जाए, लेकिन मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा। और प्रभु परमेश्वर हमें अपने हथेली पर संभाले रखता है, है ना। नबी ईसायाह का ग्रंथ अध्याय 49 में हम इस वाक्य को पढ़ते हैं। संत योहान का सुसमाचार अध्याय 14 वाक्य 1 में पढ़ते हैं, प्रभु परमेश्वर हमें, प्रभु यीशु हमें धैर्य प्रदान करते हैं, धीरज प्रदान करते हैं, कहते हैं तुम्हारा जी घबराए नहीं, मुझ में विश्वास करो, ईश्वर में विश्वास करो और मुझमें भी विश्वास करो। Do not let your hearts be troubled, believe in God, believe also in me. तुम्हारा जी घबराए नहीं, ईश्वर पर भरोसा रखो और मुझ पर भी भरोसा रखो। प्रभु परमेश्वर हमें यह धैर्य दिलाते हैं कि हम प्रभु की संतान हैं, हम ईश्वर की संतान हैं, तो ईश्वर हमें कभी नहीं भूलेगा और हमारी हर चीज़ में सहायता करेगा। इस मनोभाव को हमें हमारे जीवन में लागू करना है और तभी हम जीवन के सभी विषाद को, सभी निराशा को भूलकर प्रभु मसीह पर पूरा विश्वास कर सकेंगे और इस जीवन को सहज रूप से पार कर सकेंगे। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय 6 वाक्य 26 में हम पढ़ते हैं कि ईश्वर के लिए सब कुछ संभव है। All things are possible for God. ईश्वर के लिए सब कुछ संभव है। यह भरोसा हमें देता है कि हमें प्रभु पर पूरा विश्वास करना चाहिए, क्योंकि हम ईश्वर की संतान हैं और ईश्वर की संतान होने के नाते यह हमारा पिता ईश्वर हमारे लिए सब कुछ अच्छा ही करेगा। हमारे लिए जो कुछ भी होगा वह सब ईश्वर की इच्छा के अनुसार अच्छा होगा। संत फ्रांसिस भी अपना पूरा भरोसा पिता परमेश्वर पर जताते हुए बोलते हैं, मेरे ईश्वर मेरे सर्वस्व, माय गॉड माय ऑल, मेरे प्रभु मेरे सर्वस्व। यह एक विश्वास का उद्गार है। कैसे वे अपने विश्वास की घोषणा करते हैं कि मेरे प्रभु मेरे लिए सब कुछ है। आइए बच्चों, हम भी इस मनोभाव को अपने जीवन में रखें, तब जाकर हम ईश्वर पर भरोसा करके एक ईश्वर के भरोसे के जो मनोभाव है उसको व्यक्तित्व हमारे जीवन का हिस्सा बन जाएगा। अगला मनोभाव है विश्व भाईचारे का मनोभाव। हम ईश्वर की संतान हैं और ईश्वर की संतान होने के नाते हम सब एक दूसरे के भाई बहन हैं, है ना। तो क्रिस्तीय मनोभावों में ये जो भाईचारे का मनोभाव है यह भी एक दूसरा महत्वपूर्ण मनोभाव है और इसके लिए हमें यह हमारा धार्मिक मूल्य है। हमें सिखाते हैं कि हम सबको एक दूसरे को भाई बहन जैसे मानकर सबको इस मनोभाव से मदद करनी चाहिए। और इसलिए प्रभु यीशु कहते हैं संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय 25 वाक्य 45 में, कुछ जो कुछ तुमने मेरे छोटे से छोटे भाइयों में से किसी एक के लिए किया है वह तुमने मेरे लिए किया है। प्रभु यीशु कहते हैं कि हम सब भाई बहन हैं, इसीलिए जो कुछ हम एक छोटे भाई के लिए, हमारे पड़ोसी के लिए करते हैं वह सब हम किसके लिए करते हैं? परमेश्वर के लिए करते हैं। तो ईसा मसीह का यह कथन इस मनोभाव को मजबूत करता है कि हमें सबको अपना भाई बहन सोचकर सबकी दिल से मदद करनी चाहिए और अपने भाई को सच, अपने सच्चे भाई को, भाइयों की तरह एक दूसरे से पूरे हृदय से प्यार करना चाहिए। रोमियो के नाम संत पौलुस का पत्र अध्याय 12 वाक्य 10 में हम पढ़ते हैं कि हम सबको कैसा व्यवहार करना चाहिए, एक दूसरे को सच्चे भाई की तरह प्रेम करना चाहिए। संत पौलुस का रोमियो के नाम पत्र अध्याय 12 वाक्य 10 में। तो इस तरह हम ईश्वर के ऊपर भरोसे के मनोभाव के बाद में विश्व भाईचारे के मनोभाव को हमने देखा है। अब हम अगला मनोभाव देखते हैं, भलाई का मनोभाव, नेकी की राह। हम सबको हमेशा भलाई करना है। ऐसे बोलते हैं ना, जो देता है उसे देते जाना चाहिए, इतना जब तक कि हमें उस देने के कारण दर्द ना हो। हाँ, हम की कितनी मदद करनी चाहिए, जब तक हमारे पास में अगर कुछ एक्स्ट्रा है तो हमने दे दिया और हमको उसका कुछ दुख मालूम नहीं पड़ा, तो वह, वह भलाई सच्ची भलाई हम नहीं कह सकते। मदर तेरेसा कहते हैं, give until it's hurts you, तब तक दो जब तक तुम्हें उसका, उसकी वेदना अनुभव ना हो। इसीलिए हमें हमारे भाई बहनों में भाईचारा के साथ साथ भलाई की मनोभाव रखना है, सबकी भलाई करना। भलाई करने से हिम्मत न हारे, यह कहते हैं संत पौलुस। फिर से रोमियो के नाम संत पौलुस के पत्र अध्याय 12 वाक्य 21 में वे कहते हैं, भलाई करने से आप हिम्मत न हारे और भलाई द्वारा बुराई पर विजय प्राप्त करें। हमें जो कुछ हमसे अच्छा करता है उन्हीं के साथ नहीं, जो हमसे बुरा व्यवहार करते हैं उनके साथ भी अच्छाई करके उस बुराई के ऊपर अपनी भलाई से विजय प्राप्त करना है। जो कुछ भला है ईश्वरीय चैतन्य से भरा है और ईश्वरीय चैतन्य की ईश्वरित्व उस हर एक व्यक्ति में है, और इससे हमारा जो भलाई करते हुए हम पूरे इस दुनिया को एक स्वर्ग की तरह बनाएंगे। हम सब लोग मिलकर जब हर एक जन अच्छाई करने लगेंगे तो यह दुनिया स्वर्ग में बदल जाएगी। तो आइए बच्चों, ख्रिस्तीय शिष्य होने के नाते, ख्रिस्त के शिष्य होने के नाते हम ख्रिस्त के इस मनोभाव को हमारे हृदय, प्रभु ईसा मसीह भी जहाँ कहीं वे गए सबकी भलाई करते गए, है ना। जो कुछ भी उनके पास आए, कोई मदद मांगने आए, कोई रोगियों से मुक्त होने के लिए आए, कोई किसी बीमारी से आए, सबको प्रभु ईसा ने मदद किया है, भलाई किया है और भलाई करने के लिए ही वे हमें बताते हैं। चौथा मनोभाव है आशावाद। आशावाद मतलब होप, है ना। हमारे जीवन में हमें सबको प्रत्याशा होना चाहिए, आशा होना चाहिए। आज हमारे इस जीवन में हम बहुत बार इस वाक्य को सुनते आए होंगे, सकारात्मकता, नकारात्मकता, ऑप्टिमिज्म या पेसिमिज्म। तो इस वाक्य की चर्चा हमारे आजू-बाजू में हम कभी ना कभी ज़रूर सुने होंगे। क्या है ये ऑप्टिमिज्म और क्या है ये पेसिमिज्म? ऑप्टिमिज्म यानी सकारात्मकता, जो पॉजिटिव थिंकना, पॉजिटिव बात सोचना।
पॉजिटिव थिंकिंग या फिर पॉजिटिव सोचना, अच्छा सोचना, सकारात्मक सोचना, हमारे साथ जो कुछ भी होगा वह अच्छा ही होगा, इस पर भरोसा करना, यह है सकारात्मकता। और नकारात्मकता मतलब पेसिमिज्म, जो कुछ भी अच्छा हो लेकिन हर एक अच्छाई में भी जो लोग बुराई निकालते हैं उसे हम पेसिमिस्ट बोलते हैं। जो कुछ भी बिगड़े कैसे भी चीज़ें हो सब में अच्छाई देखते हैं उसे ऑप्टिमिस्ट बोलते हैं, मतलब सकारात्मक व्यक्ति। और जो कुछ भी अच्छा हो, जो कुछ भी हो, हर चीज़ में कुछ ना कुछ खामियां, कुछ ना कुछ बुराई निकालते हैं, ऐसे व्यक्तियों को नकारात्मक व्यक्ति या पेसिमिस्ट बोलते हैं। तो आजकल यह सकारात्मकता और नकारात्मक हमारे जीवन में बहुत ही प्रचलित है। तो हम सबको ख्रिस्त के अनुसार एक अच्छा सोच रखना चाहिए। हर एक चीज़ में हमारी भलाई ही होगी, हर एक चीज़ हमारे लिए अच्छी है, प्रभु की योजना से है। ऐसा सकारात्मक दृष्टिकोण जब हम हमारे जीवन में रखते हैं तब हम आज के इस युग के नकारात्मकता से दूर होकर उसके जो बुरे इफ़ेक्ट्स हैं उससे हम प्रभावित नहीं होंगे। हम देखते हैं बार बार हमें सुसाइड्स की और जो खून की और बहुत सारे बुरे चीज़ों की खबरें न्यूज़पेपर में मिलती है, न्यूज़ चैनल्स में मिलती है और इससे हमारा मन भी कभी-कभी नकारात्मकता से भर जाता है। लेकिन जब हम सकारात्मक सोच वाले बनेंगे तो हम सब एक सुखी जीवन और शांत जीवन बिता पाएंगे। तो प्यारे बच्चों, हमें आशावाद का मनोभाव हमारे हृदय में रखना है। संत पौलुस फिर से रोमियो के नाम संत पौलुस के पत्र में हम देखते हैं, वे कहते हैं अध्याय आठ वाक्य इकतीस में, यदि ईश्वर हमारे साथ है तो कौन हमारे विरुद्ध होगा। हमें यह दृढ़ विश्वास होना चाहिए कि ईश्वर हमारे साथ है। जब हम यह ईश्वर पर पूरा भरोसा करेंगे तब हमें आशा रहेगी कि हमारे विरुद्ध कोई नहीं आएगा, ईश्वर हर बात में हमारी मदद करेगा। रोमियो के नाम संत पौलुस के पत्र में अध्याय आठ वाक्य अट्ठाईस में हम पढ़ते हैं, प्रभु ईसा मसीह का वादा संत पौलुस बताते हैं कि जो ईश्वर को प्यार करते हैं ईश्वर उनके कल्याण के लिए सब बातों में उसकी मदद करेगा। कभी-कभी हम निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं कि हमारी मदद कौन करेगा, हम इतने ही है, हमें ये नहीं आता, हमें वो नहीं आता, हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है। सब तरीके इसके निगेटिव थॉट्स या नकारात्मक विचार हमारे मन में जमा होके जंग खाते हैं। तो इसको साफ करने के लिए परमेश्वर का वचन हमारे पास है। हम प्रभु के वचन को पढ़ें। प्रभु के वचन पढ़ने से हमें आशा मिलेगी, हमारे मन में सकारात्मक विचार आएंगे, क्योंकि प्रभु कहते हैं कि जो उनसे प्यार करते हैं उनके कल्याण के लिए परमेश्वर हमेशा हर बातों में उनकी सहायता करेगा। तो आइए बच्चों, हम इन ख्रिस्त के इन मनोभावों को हमारे जीवन का और हमारे व्यक्तित्व का हिस्सा बनाएं। कौन से कौन से मनोभाव? ईश्वर पर भरोसे का मनोभाव, विश्व भाईचारे का मनोभाव और भलाई करने का मनोभाव तथा आशावाद। और ये सब जब हमारे मन में आएगा तब हमारे मन में और हमारे व्यक्तित्व में ख्रिस्तीय व्यक्तित्व का निर्माण होगा। तो आइए इस क्लास को यहीं पर कंक्लूड करेंगे और इसके बाकी पार्ट को हम अगले एपिसोड में देखेंगे। तो चलो हम प्रभु को धन्यवाद दें। हे प्रभु यीशु, हम धन्यवाद देते हैं इस क्लास के लिए। आपने हमारे मन में जो आशा जगाई है कि आप हमारे परमेश्वर हैं और हमारे साथ सब कुछ अच्छा ही होगा, इसके लिए धन्यवाद देते हैं प्रभु। और यह प्रार्थना करते हैं कि हम इस भरोसे के मनोभाव में आगे बढ़े, भाईचारा से जिए और सब में आपकी इच्छा को देखकर सकारात्मकता का जीवन बिताए और सबकी भलाई करने में अग्रसर बने रहे। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। धन्यवाद। जय यीशु।